हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे आज के लेक्चर में, जहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं फॉर लूप का इम्प्लीमेंटेशन। प्रीवियस लेक्चर में हम फॉर लूप का थ्योरी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने मेरा प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है तो एक बार जरूर देख लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज हम देखते हैं कि फॉर लूप का हम देव C++ में कैसे इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं, कैसे फॉर लूप के हेल्प से हम प्रोग्राम क्रिएट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले मैं देव सी सॉफ्टवेयर ओपन कर लेता हूँ। तो मैं सर्च बार में जाता हूँ, सर्च बार में देव सी टाइप करता हूँ मैं, तो मेरे पास एप्लीकेशन आ जाती है। जैसे उस पर क्लिक करता हूँ तो ये एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। न्यू डॉक्यूमेंट पे आ जाता हूँ, ये मेरे पास डॉक्यूमेंट ओपन हो चुका है जो रेडी है c language में कोड को लिखने के लिए। मैं इसको सेव कर लेता हूँ .c extension से। तो मैंने इसको सेव किया, कहाँ से सेव कर रहा हूँ मैं, डेस्कटॉप पर जाके सी प्रोग्राम में मैं यहाँ पर सेव कर रहा हूँ। Suppose implementation of for loop .c, इसको मैंने सेव कर लिया। कोड मेरा सेव हो चुका है। अब मैं इसको बेसिक टेम्पलेट लिख लेता हूँ। सबसे पहले c language का बेसिक टेम्पलेट हमारा क्या होता था, सबसे पहले हम हेडर फाइल इंक्लूड करते थे। तो मैं लिख लेता हूँ इंक्लूड stdio.h, हमारी हेडर फाइल होती है। उसके बाद फिर इंट मेन, और इंट मेन के बाद में रिटर्न 0, वैल्यू क्या करूँगा मैं, रिटर्न 0 वैल्यू रिटर्न होगी। ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, सिंपल टेम्पलेट हो गया c language का। अब मैं यहाँ पे अपना फॉर लूप की हेल्प से कोड करूंगा। सबसे पहले सपोज मैं प्रोग्राम बना रहा हूँ हेलो वर्ल्ड प्रिंट कराने का मल्टीपल टाइम्स। ठीक है, तो उसके लिए मैं फॉर लूप का use करूंगा। कोई भी लूप कर सकते हैं हम, फिलहाल फॉर लूप की हेल्प से कर रहा हूँ इसलिए फॉर लूप कर रहा हूँ। तो फॉर लूप का हमारा सिंटेक्स क्या होता था, कुछ इस तरीके से हमारा फॉर लूप का सिंटेक्स होता था। और यहाँ पर ये जो ब्रैकेट होता था ये दो पार्ट तीन पार्ट में डिवाइड होता था, इनिशियलाइजेशन, कंडीशन एंड इटरेशन। तो सबसे पहले इनिशियलाइजेशन पार्ट आता है, फिर कंडीशन, then iteration. और उसके बाद ये हमारा statement, जहाँ पर हम statement लिखेंगे। सपोज मुझे क्या करना है, मुझे हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है, तो मैंने प्रिंट एफ के अंदर लिख दिया क्या, हेलो वर्ल्ड, ये हेलो वर्ल्ड हो गया। ठीक है, /n। तो ये जो है मेरा, ये मेरा फॉर लूप की हेल्प से सिंपल कोड बन चुका है जो हेलो वर्ल्ड को मल्टीपल टाइम्स प्रिंट करा रहा है। अब बात आती है इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इटरेशन में हम क्या लिखते हैं। तो मैंने बोला था इसको हम एम्प्टी भी लिख छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। पर अगर हम एम्प्टी छोड़ते हैं तो हमारा कोड जो ये आपका लूप है ये इनफाइनाइट लूप हो जाता है, मतलब ये मल्टीपल, ये आपका टर्मिनेट नहीं होगा। देखिए करता हूँ मैं इसको सेव करके, सबसे पहले मैं इसको सेव करता हूँ। तो मैं फाइल पे गया, सेव किया तो ये सेव हो गया। अब मैं इसको रन करके दिखाता हूँ ये हमारा कोड कैसे चलेगा। ये कोड जो है हमारा इनफाइनाइट टाइम चलेगा। क्यों? क्योंकि इसमें मैंने कंडीशन की प्लेस पे कुछ भी नहीं लिखा है, सिर्फ कंडीशन की प्लेस पे कुछ नहीं लिखा है, इसीलिए ये इनफाइनाइट टाइम चलेगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि फॉर लूप क्या करता है, ऑटोमेटिकली कंडीशन की प्लेस पे क्या अज्यूम कर लेता है, कोई नॉन जीरो वैल्यू, जिसे हम क्या बोलते हैं, ट्रू वैल्यू। तो ये देखिए इनफाइनाइट लूप चल गया है।
अब अगर मैं यहाँ पे इनिशियलाइजेशन की जगह सपोज कोई वेरिएबल इनिशियलाइज कर देता हूँ, मैंने लिख दिया क्या, एक आई लिख दिया इक्वल टू 0 से इनिशियलाइज कर दिया। तो पहले मुझे बताना पड़ेगा आई क्या है, तो मैंने बता दिया इंट आई, आई हमारा क्या है, इंटीजर टाइप का वेरिएबल है, ठीक है। और यहाँ I equal to 0 कर दिया, और मैं यहाँ पे सपोज आई प्लस प्लस करके आई को इंक्रीमेंट भी कर रहा हूँ +1 से, तो भी ये लूप जो है इनफाइनाइट टाइम चलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कंडीशन पर मैंने कुछ नहीं लिखा है। देखिए करके दिखाता हूँ मैं, तो मैंने इसको सेव कर दिया, अब मैं इसको रन करा रहा हूँ, तो आप देखिए ये इनफाइनाइट लूप जा रहा है। देखिए अभी भी इनफाइनाइट लूप जा रहा है। जैसे ही मैं कंडीशन के यहाँ पे कुछ कंडीशन लिखूंगा उसके बाद जो मेरा लूप जो है वो कंट्रोल होगा। तो मैंने लिख दिया suppose I less than equal to 5, तो ये क्या कर रहा है, अब लूप हमारा कंट्रोल हो रहा है। आई की वैल्यू जब तक 5 से छोटी या बराबर होगी तब तक ये लूप चलेगा, उसके बाद एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने इसको सेव किया, जैसे मैं एग्जीक्यूट कराऊंगा तो क्या हो जाएगा, ये जो है ये देखो 6 टाइम आपका हेलो आ जाएगा। सबसे पहले पहले वाला चलेगा जब आई की वैल्यू 0 होगी। सबसे कैसे चलता है आपका फॉर लूप, पहले आपका इनिशियलाइजेशन पार्ट चलेगा, I equal to 0, condition I की वैल्यू जो है इनिशियलाइज हो चुकी है 0 से, उसके बाद कंडीशन चेक करता है तो I is less than equal to 5, 0 is less than equal to 5, condition true है तो आपका हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो जाएगा। फिर आई की वैल्यू प्लस प्लस इंक्रीमेंट हो जाएगी, फिर कंडीशन चेक, फिर इस तरीके से घूमता रहेगा, है ना। तो ये जब आपकी आई की वैल्यू 0 थी, कंडीशन ट्रू थी, तो ये हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। फिर आई की वैल्यू इंक्रीमेंट हो गई, कितनी हो गई, 1 हो गई। फिर कंडीशन चेक हुई, फिर हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया। फिर आई की वैल्यू इंक्रीमेंट हो गई, कितनी हो गई, 2 हो गई। फिर 2 के लिए, फिर 3 के लिए, फिर 4 के लिए, और लास्ट में आई की वैल्यू जब 5 है तो उसके लिए भी एक हेलो वर्ल्ड प्रिंट होगा। जैसे ही हेलो वर्ल्ड प्रिंट होगा उसके बाद आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 6, और 6 के लिए जो है हमारा लूप टर्मिनेट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा हेलो वर्ल्ड काम करता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा। मैं यहाँ पे चाहूँ तो मैं आई की वैल्यू को प्रिंट भी करा सकता हूँ देखने के लिए आई की कितनी की वैल्यू के लिए चल रहा है। तो देखिए मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, %d, यहाँ पे %d मैं आपको बता चुका हूँ किसी वेरिएबल की वैल्यू को प्रिंट करने के लिए use होता है जब अगर वेरिएबल इंटीजर टाइप है, और मैंने आई की वैल्यू यहाँ प्रिंट करा रहा हूँ, ठीक है। तो क्या होगा हमारा, अब मैं इस लूप को एग्जीक्यूट कराता हूँ तो आई की वैल्यू के साथ प्रिंट होगा। देखिए 0 1 2 3 4 5 तक प्रिंट होगा, 5 और 6 के लिए टर्मिनेट हो जाएगा। अगर मैं सिर्फ आई की वैल्यू प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं इस हेलो वर्ल्ड को हटा देता हूँ, जैसे कि मैंने प्रीवियस प्रोग्राम में भी एक बार आपको बताया था। ये देखिए अब मैं इसको चलाऊंगा, सिर्फ आई की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। सिर्फ आई की वैल्यू प्रिंट हो रही है यहाँ पे, देखिए 0 1 2 3 4 5, इसको हम बोलते हैं सिंपल वैल्यू टेबल प्रिंट हो रही है। आई की वैल्यू, आई को अगर मैं 1 से इनिशियलाइज कर देता हूँ तो 1 से प्रिंट होगी। जहाँ से आप आई की वैल्यू इनिशियलाइज करोगे वहाँ से आपको लूप चलेगा। अब सपोज मुझे टेबल को प्रिंट कराना है, मैं चाहता हूँ यूजर से एक नंबर लूँ और उस नंबर को प्रिंट कराऊँ, तो मैं उसका लॉजिक आपको पहले भी प्रीवियस example में बता चुका हूँ, एक बार फिर से देख लेते हैं। मैंने क्या किया, मैंने printf की हेल्प से यूजर की वैल्यू मांगी, मैंने यूजर से पूछा enter the any integer value, ठीक है, ताकि यूजर को पता चल जाए उसे इंटीजर वैल्यू देनी है, /n, sorry. उसके बाद रिसीव करने के लिए कौन सा फंक्शन use करते हैं, scanf। तो scanf से कर लेता हूँ, इंटीजर वैल्यू चाहिए इसलिए %d, sorry कॉमा वेरिएबल का नाम जिसके अंदर रिसीव करना है, सपोज वेरिएबल का नाम क्या है, एम है, तो एम के अंदर रिसीव करना है तो मैं एड्रेस ऑपरेटर के साथ लिखता हूँ, ठीक है। और मुझे एम को इनिशियलाइज भी करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा एम किस टाइप का वेरिएबल है, तो वो एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल है, तो मैंने वो भी इनिशियलाइज कर दिया। अब एम के अंदर वो वैल्यू आ जाएगी और मुझे उसका टेबल प्रिंट करनी है, तो टेबल प्रिंट करने का concept मैं आपको पहले बता चुका हूँ क्या होता है। जो भी नंबर करना है वो नंबर इंटू 1, फिर नंबर इंटू 2, वो नंबर इंटू 3। तो वो अब मुझे पता है आई की वैल्यू तुम्हारी 1 2 3 इंक्रीज हो रही है, बस मुझे इसमें नंबर का मल्टीप्लाई करना, मतलब एम का, तो एम इंटू 1, ठीक है, ये हमारा यहाँ से हो जाएगा। अब जैसे मैं इसको प्रिंट कराऊंगा तो हमारा क्या हो जाएगा, आउटपुट जो है वो पर्टिकुलर टेबल आ जाएगी। देखिए यूजर से पहले नंबर मांगेगा ये, सपोज मैंने इंटर कर दिया कितना 7, तो ये 7 की वैल्यू प्रिंट हो गई। ये हमारे तक कहाँ तक हुई है, 5 तक हुई है। आप 10 तक चाहो तो 10 तक प्रिंट करा सकते हो। कैसे, कि कंडीशन को मैं चेंज करके यहाँ पर 10 कर देता हूँ, अब ये 10 तक जाएगा, ठीक है। तो आप जहाँ तक चाहो वहाँ तक चला सकते हो, 10 12 एनीथिंग, ठीक है। जैसे इंटर की वैल्यू मैंने 7 की तो इस बार ये 10 तक चला गया, ये देखिए 70 तक आ गया। तो इस तरीके से जो है हम टेबल को प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। अब फॉर लूप में मैं एक काम और कर सकता हूँ, मैंने पहले बताया जरूरी नहीं इस कंडीशन की जगह आप कुछ और भी लिख सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे कोई नंबर लिख दूँ, ठीक है, सपोज मैंने यहाँ पे नंबर लिख दिया 1 2 3 4 एनीथिंग, तो वो नंबर कैसा होगा, नॉन जीरो वैल्यू। मैंने इनिशियली आपको बोला नॉन जीरो का मतलब क्या होता है, ट्रू वैल्यू। मतलब अगर मैंने यहाँ पे कोई एक नॉन जीरो वैल्यू लिख दी तो ये लूप हमारा इनफाइनाइट लूप में चलेगा, टर्मिनेट नहीं होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक्सप्रेशन भी लिख सकता हूँ। सपोज मैंने यहाँ एक्सप्रेशन लिख दिया क्या, आई, सपोज मैंने लिख दिया I is equal to I minus 1, ये मेरा एक्सप्रेशन हो गया सिंपल, और मैंने ये हटा दिया, सपोज ये मैंने हटा दिया, तो ये अब मैंने यहाँ पे एक्सप्रेशन लिख दिया I equal to I minus 1, तो कंडीशन क्या करेगी, इस एक्सप्रेशन को एग्जीक्यूट करेगी। एग्जीक्यूट करने के बाद जो यहाँ रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट को चेक करेगी कि वो रिजल्ट क्या आया। अगर रिजल्ट नॉन जीरो हुआ मतलब कंडीशन ट्रू है तो अंदर चलेगा, और जीरो हो गया तो फॉल्स होकर बाहर आ जाएगा। तो हम अल्टीमेटली यहाँ पे ये देखते हैं कि वैल्यू बच क्या रही है, जीरो बच रही है कि नॉन जीरो बच रही है। अगर जीरो बच रही है तो कंडीशन फॉल्स मानी जाती है, और नॉन जीरो बच रही है तो कंडीशन ट्रू मानी जाती है। देखिए कैसे, सपोज मैं आई को इनिशियलाइज कर देता हूँ किससे, 10 से, तो ये क्या करेगा, 10 के लिए हो जाएगा। जैसे कंडीशन चेक करेगा तो कैसे कंडीशन चेक करेगा, 10 माइनस 1 मतलब आउटपुट क्या आएगा, 9, और 9 आएगा तो 9 कैसे नॉन जीरो, तो कंडीशन ट्रू मानेगा और अंदर आ जाएगा, और 9 इंटू नंबर हो जाएगा जो भी नंबर है, सपोज 4 3, और उसके बाद फिर आगे बढ़ेगा तो अब यहाँ जाएगा तो यहाँ तो मैंने कुछ लिखा नहीं इटरेशन में, फिर वापस कंडीशन चेक होगी तो 9 के बाद अब क्या हो जाएगा 8, फिर 7, फिर 6, इस तरीके से चलेगा। देखिए आप सपोज यहाँ पर सिंपल आई की वैल्यू प्रिंट करा देता हूँ मैं, ये हटा देता हूँ मैं, तो आपको पता चलेगा कि आई की कैसे चल रहा है कोड, ठीक है। इसको सेव कर देता हूँ। जैसे ही मैंने इस प्रोग्राम को कंपाइल किया तो आई की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट होगी, 9 से। ये देखिए 9 से स्टार्ट हुई। सबसे पहले क्या होगा, आई की वैल्यू 10 थी, 10 माइनस 1 9 हो जाएगा, 9 यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आई की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी तो वो 9 है। फिर क्या होगा, नेक्स्ट टाइम पे यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है, फिर 9 बचा है, 9 माइनस 1 मतलब कितना हो जाएगा 8, फिर 7, फिर 6, फिर 5, फिर 3, कहाँ तक जाएगा 1 तक। जैसे ही 0 होगा तो अंदर नहीं आऊँगा मैं, कहाँ हो जाएगा टर्मिनेट होकर बाहर आ जाऊँगा। तो इस तरीके से जो दोस्तों हमारा फॉर लूप काम करता है। तो आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो, एनीथिंग, आपने इटरेशन लिख दिया, आप कुछ भी लिख सकते हो, आप यहाँ पर सिंटैक्स एक्सप्रेशन भी लिख सकते हो। आउटपुट in the and उसका 0 या 1 के फॉर्म में आना चाहिए, ठीक है, 0 या नॉन जीरो के फॉर्म में। अगर नॉन जीरो आता है तो वो ट्रू माना जाएगा, 0 आता है तो वो फॉल्स माना जाएगा। तो इस तरीके से भी मैं इसको कोड को कर सकता हूँ। अब जैसे अगर मैं यहाँ पे एक्सप्रेशन को इसको हटा दूँ, मैं सपोज यहाँ पे सेमीकोलन, एक सेमीकोलन मिस कर दूँ, ठीक है, तो इससे क्या होगा, इससे अभी कितने पार्ट में डिवाइड हो गया आपका फॉर लूप, दो पार्ट में, 1 एंड 2, तो ये एरर आ जाएगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि फॉर लूप को दो पार्ट में, एग्जैक्ट दो पार्ट में डिवाइड होना चाहिए। देखिए एरर आ गई, ठीक है, एक सेमीकोलन और उसे सपोज वो कर रहा है जो कि यहाँ पे आएगा ये। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारा आज का लेक्चर समझ आया होगा, क्लियर हुआ होगा कि फॉर लूप के साथ कैसे डील करते हैं। अगर आपको हमारा आज का लेक्चर समझ आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक करने के साथ साथ इसे शेयर भी कीजिए और चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद वहाँ पर बेल आइकन बन के आएगा उसे दबाइए ताकि आपको हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।